हम लोग पढ़ रहे थे most VVI question class twelfth में इनऑर्गेनिक chemistry, और आज का टॉपिक है, आज का टॉपिक है exist, does not exist, known, unknown, possible, not possible, इस टाइप का प्रश्न। मतलब ये दो बात पे डिपेंड करता है, एक ऑर्बिटल नहीं हो, जैसे किसी पास डी ऑर्बिटल नहीं रहता है, किसी के पास डी ऑर्बिटल नहीं रहता है। जैसे एग्जाम्पल देखिए, nitrogen के पास डी ऑर्बिटल नहीं है, इसलिए NCl5 नहीं बनाता है, सिर्फ NCl3 बना सकता है, NBr3 बना सकता है। phosphorus के पास डी ऑर्बिटल रहता है, इसलिए PCl3, PCl5 बनाता है। कैसे बाद में देखेंगे। अब पहला टाइप हुआ ऑर्बिटल नहीं हो। दूसरा है, हो सकता है साइज में न अटे, साइज में न अटे मतलब इस सल्फर है SF6, सल्फर के चारों तरफ से F छः को मान लीजिए अट सकता है, लेकिन यही बात करें क्लोरीन का, हो सकता है साइज में चारों तरफ से क्लोरीन बॉन्ड बनाएगा ना, ऐसे ऐसे छः गो क्लोरीन ऐसे मान लीजिए, तो बहुत अधिक रिपल्शन होगा, जिसके कारण ये पोस्ट एग्जिस्ट नहीं करेगा। ठीक, अब फ्लोरीन का साइज छोटा होता है, हो सकता है इसमें आ जाए, साइज में अट जाए। ठीक, तो दो कैटेगरी में हम बांट दिए हैं, एग्जाम में पूछता ही है इस टाइप का। तो इस टाइप में क्वेश्चन मिलेगा, जैसे nitrogen form only NCl3 but phosphorus form PCl5, PCl3 both. Exam में पूछे हुए क्वेश्चन 2020 में, 2020 हो सकता है, 20 या 18 भी हो सकता है, दोनों में से कोई एक होगा। एक ऐसा क्वेश्चन है जैसे SF6 is known but S C L, SCl6 is not, why? तो पूरे क्वेश्चन में दो VVI क्वेश्चन है, एक, दो और तीन, तीन VVI क्वेश्चन है, बाकी सब आप प्रैक्टिस कीजिएगा।
बाकी आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, दूसरा कुछ नहीं है। क्लियर? और हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, पूरा क्वेश्चन आंसर सीखेंगे, लिखने का तरीका कैसे लिखे एग्जाम में। आइए स्टार्ट करते हैं। आपके सामने प्रश्न है, nitrogen exhibit plus five oxidation state. Nitrogen plus five दिखाता है, it does not form pentahalide, give reason. Plus five कभी कभी दिखाता है लेकिन पेंटाहेलाइड नहीं बनाता है, क्यों? ठीक, और आप सोचिए प्लस फाइव कहाँ रहता है, हम बाद में देखेंगे question. The electronic configuration of nitrogen N seven one S two two S two two P three, clear. और आउटर मोस्ट ऑर्बिट है, क्लियर, ये आप लाइन नहीं खींचेगा। सेकेंड पीरियड में लाइज करता है, दो ऑर्बिट है इसलिए, तो टू एस टू पी थ्री लिख दिए। सोचिए इस सेकेंड पीरियड में है, मतलब दो ऑर्बिट है, दो ऑर्बिट में केवल एस और पी रहता है। दो ऑर्बिट में अगर एन का वैल्यू टू है तो इसमें एस और पी होगा, एन का वैल्यू थ्री है मतलब ऑर्बिट की संख्या थ्री है तो एस पी और डी रहता है। जब एन का वैल्यू टू आए ना तो ये सेकेंड पीरियड में आता है, एन का वैल्यू थ्री आए तो थर्ड पीरियड में। जैसे सोडियम मान लीजिए ग्यारह, तो दो आठ एक आता है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ए, एक दो तीन, एन इक्वल टू थ्री है ना, थर्ड पीरियड में होगा और इसके पास डी ऑर्बिटल होगा। क्लियर? आइए द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दिए two S two P three. Clearly nitrogen has S and P orbitals only, it does not have d orbital. इसके पास डी ऑर्बिटल नहीं है। तो कोई लिखता है it does not vacant d orbital, vacant इसलिए कर दिए हैं इसके पास तो डी ऑर्बिटल है ही नहीं, तो वैकेंट किस लिए? To expand its covalency by one four, ये चार से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकता है, लेकिन फाइव आता है ऑक्सीजन के केस में। That is why, that is why it does not form pentahalide, but so, but दिखाता है plus five oxidation state. Clear? बहुत इजी है, चाहे आप सिंपल एक लाइन में बोले तो लिख सकते हैं ऐसे, due to the absence of d orbital, due to absence of d orbital it does not form pentahalide. बस अब आप सोचिए दोनों में से लिखना है कौन लैंग्वेज है।
क्लियर? ऑब्जेक्टिव में पूछा था एब्सेंस ऑफ डी ऑर्बिटल, अच्छा absence of vacant D orbital, इसके पास खाली डी ऑर्बिटल नहीं है। क्लियर? स्क्रीनशॉट ले लीजिए और प्रैक्टिस कीजिए आप। आपके सामने एक अगला प्रश्न है, nitrogen form only NCl3 but phosphorus form PCl3, PCl5 both explain. Nitrogen सिर्फ ट्राईहाइलाइड बनाता है, phosphorus ट्राईहाइलाइड और Pentahalides दोनों बनाता है, क्यों? Explain कीजिए। सबसे पहले कहानी है nitrogen वाला बात, nitrogen को ले लिए हम। Nitrogen ये आप जानते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। Nitrogen has 3 unpaired electron, 1 2 3। Nitrogen has 3 unpaired electrons, electrons in ground state और एक्साइटेड स्टेट। अब देखिए इसके पास तो डी ऑर्बिटल नहीं है, तो ग्राउंड स्टेट या एक्साइटेड स्टेट में 3 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो it does not have d orbitals because इसके पास डी ऑर्बिटल नहीं है। So nitrogen can form NCl3 only, यहाँ पे ओनली लिख सकते हैं, ओनली। क्लियर? आइए इसी को phosphorus में अब देखें, P fifteen one S two two S two two P six three S two three P three लिख दिए। अब देखिए लास्ट वाला ऑर्बिट है आपका थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन एक ऊपर एक नीचे, two P three sorry three P three, तो एक दो तीन। क्लियर? ग्राउंड स्टेट में है, चूंकि इसमें एन का वैल्यू 3 है, मतलब 3 ऑर्बिट है इसमें। 3 ऑर्बिट का मतलब कहने का है, समझने के लिए, वन एस मतलब एक orbit, two S two P में दूसरा orbit, three S three P three तीसरा ऑर्बिट। क्लियर? अब आइए तो ग्राउंड स्टेट में लिख दिए। एक्साइटेड स्टेट में इसके पास डी ऑर्बिटल है, इसलिए डी ऑर्बिटल बना लिए हैं, three S three P three D. अब आइए एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन को जंप कराते हैं। प्रत्येक इलेक्ट्रॉन सोचता है हम खिड़की के बगल में चले जाएं, तो ई इलेक्ट्रॉन अगर इसमें जंप किया ना तो मान लो सेकेंड सीट पे ही बैठेगा, ये सब हम समझा चुके हैं। तो जंप करके कहाँ जाएगा, इधर। तो आप लिखिए थ्री पी लिख दिए और ई इलेक्ट्रॉन को थ्री एस में से जंप करवा दिए थ्री डी में। क्लियर? अब आइए, तो phosphorus has three unpaired electron, three unpaired electron है इन ग्राउंड स्टेट। सब आउटर मोस्ट ऑर्बिट का बात हो रहा है, किसका बात कर रहे हैं हम? सिर्फ outer most orbit. And also एक दो तीन चार पाँच, five unpaired electron in excited state. Five unpaired electron है कौन? एक्साइटेड स्टेट में, because it है वैकेंट डी ऑर्बिटल। इसके पास खाली डी ऑर्बिटल था, जो थ्री डी है इसमें नहीं था, लेकिन डी ऑर्बिटल इसके पास था, इसलिए इलेक्ट्रॉन जंप करके इसमें चलाया। तो it have, it has vacant d orbitals in the outermost orbit. देखिए थ्री अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन भी है, फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। थ्री जो ग्राउंड स्टेट में है, फाइव जो एक्साइटेड स्टेट में है। So phosphorus form PCl3 and PCl5 both. Clear? एक अगला प्रश्न आपके सामने है, explain PCl5 is possible but NCl5 is not possible. PCl5 तो होता है, एग्जिस्ट करता है, लेकिन NCl5 नहीं। तो सबसे पहले PCl5 की चर्चा है ना, तो PCl5 लिख लिए। Clear? Ground state, excited state या फिल कर लीजिएगा, ठीक है। तो सेम वही बात इससे पहले जो पढ़े थे ना, मतलब ई लाइन सेम इसी की चर्चा करेंगे, लेकिन ध्यान रखिए, जैसन देवता वैसन न्योता, जैसन देवता वैसन न्योता। इसमें सिर्फ पूछ रहा है PCl5 के बारे में, तो सिर्फ PCl5 की चर्चा करेंगे। Phosphorus has five unpaired electron in excited state, ये डब्बा फुल कर लीजिएगा, because it has vacant d orbitals in the outermost orbit, so phosphorus form PCl5। Excited state में इसके पास फाइव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, कैसे बतला दिए हैं, इसलिए PCl5 बनाता है, but due to the, due to the absence of d orbital, due to the absence of d orbital in nitrogen, in nitrogen it does not form NCl5। देखिए इसके पास डी ऑर्बिटल नहीं है तो NCl5 नहीं बना सकता है। क्लियर? ये आप लाइन नहीं लिखकर ड्यू टू आप आप लिख सकते हैं nitrogen has three unpaired electron in ground state या excited state because it does not have d orbital, so nitrogen form one, nitrogen can not form NCl5। जो फर्स्ट क्वेश्चन था ना, या सेकेंड क्वेश्चन, उसमें NCl3 की जगह पर NCl5, nitrogen can not form NCl5 लिख सकते हैं, सेम यही लैंग्वेज लिखकर। आप प्रैक्टिस कीजिए, एग्जाम में लिखे कैसे, दोनों सही है। आप due to the absence of d orbital in nitrogen it does not form NCl5, clear? और ऐसा बना लीजिएगा। देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जरूर लिखिएगा, इससे पता चलता है आपको समझ में आ रहा है। देख रहे हैं इसमें ऑर्बिटल नहीं है जिसके कारण Pentahalides नहीं बन रहा है। अब आपके सामने एक अलग प्रकार का प्रश्न है। नेक्स्ट क्वेश्चन है SF6 is known but SCl6 is not why, मतलब फ्लोरीन सिक्स और क्लोरीन सिक्स, फ्लोरीन सिक्स पॉसिबल है और क्लोरीन सिक्स नहीं, क्यों? आइए सबसे पहले तो फिगर्स देख लें। ये फिगर थोड़ा ख़राब बन गया है, आप किसी बुक में से अच्छे से बनाने का प्रयास कीजिएगा। सल्फर और चारों तरफ सिक्स फ्लोरीन एटम है, सल्फर चारों तरफ सिक्स क्लोरीन एटम है। आइए फ्लोरीन और क्लोरीन पे विचार करते हैं। फ्लोरीन साइज में छोटा होता है, क्लोरीन साइज में थोड़ा बड़ा होता है फ्लोरीन से, नहीं हो सकता है और दोनों सल्फर ही हैं बीच में, हो सकता है इस सल्फर के चारों तरफ क्लोरीन सही से नहीं एडजस्ट हो पा रहा है। मान लो इसमें ज़्यादा धक्का मुक्की है, मतलब इसमें इंटर एटॉमिक रिपल्शन है, इंटर एटॉमिक रिपल्शन नहीं, इसमें फ्लोरीन साइज में छोटा है तो बीच में फैल फैल है ना, एडजस्ट हो गया होगा साइज में, इसलिए ये नोन अननोन, ये पॉसिबल है not possible, clear. अब आइए देखते हैं, due to small size of fluorine six fluorine can be adjust accommodate, मतलब adjust around sulphur but accommodate, accommodate, clear. पढ़िएगा, अकोमोडेटेड, अकोमोडेटेड, इसी का बोल सकते हैं एडजस्ट, एडजस्ट, ध्यान से, adjust around sulphur, clear. Due to small size of fluorine six fluorine atom can be adjust around sulphur. Fluorine का साइज छोटा है इसलिए इसके साथ चारों तरफ एडजस्ट कर सकता है, बट But chlorine has large in size and sulfur cannot adjust such large size of 6 fluorine atom. Chlorine size में बड़ा है इसलिए सल्फर इसको एडजस्ट नहीं कर सकता है, होगा इसमें रिपल्शन ज़्यादा होने लगेगा, because interatomic repulsion, interatomic repulsion will be high and have does not exist. यहाँ लिख सकते हैं फिर देयरफॉर लिख लीजिएगा, therefore, therefore SF6 is known but SCl6 is not not, बस क्लियर। अब आइए इतना हम क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए, ठीक। इसमें ऑर्बिटल नहीं है और इसमें साइज में बड़ा हो रहा था, नहीं, सेम आप लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा। PCl5 is known but PI5 is not why. Chlorine size में छोटा होता है इसके मुकाबले, आयोडीन साइज में थोड़ा बड़ा है, नहीं, या PF5 भी लिख सकते हैं, जो भी क्वेश्चन पूछे। देखिए क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, इसी टाइप में से बना बना के अपने से पूछेगा, तो आप प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि एग्जाम में लिखने आ जाए। क्लियर। और एक और बात, इसमें हम एक क्वेश्चन लगा दिए हैं, N F three is known but N F five is not known. ये ऑर्बिटल वाला प्रश्न है, देखिएगा जी सर, हम इसलिए लिख दिए ताकि आप पहचान सकते हैं कि नहीं ऑर्बिटल पे आधारित है या साइज में नहीं अटने वाला है, तो आप बना कर लिख सकते हैं। और दो टॉपिक और है, एक रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, एक ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी। ये दो टॉपिक की चर्चा बहुत बहुत समय बाद लगभग नवंबर के आसपास करेंगे। अब जो टॉपिक बनेगा ना, जो लेक्चर बनेगा वीडियो, वो बनेगा रिएक्शन पे आधारित। क्लियर। और पूरा मिला के 5 लेक्चर हो गया, 5 वीडियो हुआ। आप प्रैक्टिस कर लीजिए, लगभग 1-2 पक्का आएगा ही इस दोनों में से, पांचों में से कोई 1-2 क्वेश्चन मिलेगा ही। मैं 2 क्वेश्चन तो मिलेगा ही मिलेगा। और 5 और टाइप का जब लेक्चर देख लेंगे तो आपको pblock से, सॉरी इनऑर्गेनिक chemistry से 3 क्वेश्चन बन जाएगा एग्जाम में। क्लियर। अब इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक आप याद कीजिए।